23 गंटे में नए 248 केस आई सामने त्योहारों को देखते हुए सामोहिक आयुजुनों पर लगाई गई है रोग नए दिल्ली में चुनाव आयुक की आज रहे हैं बैचक पाँच राच्यों के विदानसबा चुनाव की तारीकों पर हो सकता है बड़ा फैसला सुरक्षाबलों की तैनाती पर भी होगी हाँ चर्चा 26 वरवरी को नहीं चलेंगी बस से तीन संभाग के बस संच्रालक करेंगे हरताल चालानी कारवाई पर जटा रहे हैं विरोध और श्रिफपूरी में ड्यूटी टाइम में डान्स करते नजर आए नर्स डॉक्टर अस्पताल में चल रही थी डॉक्टर नर्स की डान्स की प्रेक्टिस नमस्कार बड़ी खबर में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ रुट्व भंडारे और बुलेजिन की शुरुआत उस वक्त की बड़ी खबर से करेंगे जो कि भुपाल से मिल रही है जो हां मध्ध प्रदीश महिला कॉंग्रस की आठ्र एहम बैठक है आपको बता दे कि नगर निगम चुनाव और महंगाई को लेकर रणनिती बनाई जाएगी पूर सीम कमलनाथ भी इस बैठक में शामिल होंगे तो भुपाल से खबर आपको बता रहे है मध्ध प्रदीश महिला कॉंग्रस की आच एहम बैठक है तमाम मुद्दों को लेकर य रणनिती बनेगी कि महंगाई पर किस तरह से सत्ता पक्ष को यहां घेरा जा सकता है पूर सीम कमलनाथ भी इस बैठक में शामिल होंगे तो भुपाल से खबर आपको बता रहे हैं तो भुपाल से खबर आपको बता रहे हैं जाम मध्ध प्रदीश महिला कॉंग्रस की आज रहे हम बैठक है पूर सीम कमलनाथ भी इस बैठक में शामिल होंगे नगर निगम चुनाव और महंगाई को लेकर तमाम मुद्दों पर यहां चर्चा हो सकती है और आगी कि रणनि किये थे और अब एक बार फिर मध्ध प्रदीश महिला कॉंग्रस की आज एहम बैठक होने जा रहे है जिसमें महंगाई को लेकर सत्ता पक्ष को किस तरह से आड़े हात लेना है या किस तरह से निशाना बनाना है और जनहित के मुद्दों को उठाना है उसको लेकर भी यहा आपको बता रहे हैं भूपाल से रायपूर से मिल रही एक और बड़ी खबर का रुक करते हैं जोहां आज अनुपूरक बजट सत्र का आज तीसरा दिन है आज पांसुपांच करोड के अनुपूरक बचट पर चर्चा यहां सदन में होगी सीएम भूपेश पगेल ने मंगलवार को सदन में बजट पेश कि पांसुपांच करोड के अनुपूरक बचट पर यहां चर्चा होगी सीएम भूपेश पगेल ने मंगलवार को सदन में बजट पेश किया था जिसके चलते विपक्ष ने काफी हंगामा किया और विपक्ष को शान्त कराने के लिए सत्तापक्ष ने तमाम तरह के अपने सव पालों की जवाब भी दिये थे जुसके चलते आज विपक्ष फिर लाएगा काम रोको प्रस्ताप तो बड़ी खबर आपको राहिपूर से बता रहे हैं और हमारे साथ फोन लाइन बर स्टेट हेड नितिन चौबे जुड़ गए हैं नितिन जुड़ जिस तरह से यहां पर कल दूसरा दिन था और कल यहां पर हंगाम होने के लगतार आसार चताए जारते और एक बार फिर वही आसार यहां पर चताए जारे है अनुपूरक बजट को लेकर तो चर्चा होगे इसके अलावा और कौन से मुद्दे होंगे जिसको लेकर विपक्ष सत्तापक्ष को खेर सकता है डिखिये आज विदान सबाम सत्तर का जो बजट सत्र एसका तीसरा दिन और पांसो पाँच करोड रुपे का जो अनुपूरक बजट बूकेश बगे मुद्दी बूकेश बगे ले रिका था उसके इसके चर्चा होगे होनी है इसमें भी विपक्ष अपने नजरीए से सरकार को घिरने का प्रयाश करेगा पर साथ बता दें कि उसके बाद शून निकाल में भाजपा फिर से काम रोको प्रस्ताव लाने का कर सकती है प्रस्ताव पर चर्चा की मांग कर सकती है अब बिलकुल लेकिन अगर यहां पर देखा जाए कि कोरोना के आंकड़े भी 36 गड़ में कम नहीं औरे लगतार बढ़ते जा रहे हिजावा देखने को मिल रहा है तो ऐसे में क्या विपक्ष यहां पर गेर सत्ता पक्ष को घेरनी की रणनीती बना सकता है कोरोना को लेकर भी लेकिन उसको लेकर भी विपक्षा करोना में जो मुख के मुद्धा है चात्तिस गड़ में वो को वेक्षीम के धड़ डोस को लेकर है जिसको लेकर स्वास समंत्री ने रोक लगाई थी कि उसके थर्ट रायल के बिना 36 गड़ की जनता को लगने नहीं देंगे तो उस मुद्धे को लेकर निच्चित तोर पे करोना से संबंदी थी है लेकिन को वेक्षीम को लेकर जरूर आज राजनीती गर्मा बिलकुल आप हमरे साथ चुड़े उसके लाप का बहुत शुक्रिया तो रायपूर से बड़ी ख़बर आपको बता रहा है जहां विधान सबा बचट सत्र का आज तीसरा दिन है आज 505 करोड के अनुपूरक बचट पर यहां चर्चा होगी सीएम भुपेश बगेल ने अब रुख करते हैं अगली खबर का जहां बचट सत्र के तीसरे दन बुधवार याने 24 फरवरी आज विधान सबा में कई मामले सदन में उठेंगे सागर की कडान संचाई परियोशना के डूप शेत्र के जमीन का मुआपजा न देने और वही चित्रकूट की मंदाकनी दोनों मुद्दों पर कितनी देर तक चर्चा होगे विधान सबा की कारे वही आपको बता दे कि सुभा क्यारा बचे शुरू हो चाहेगे जिसमें विधायकों के सवालों के जवाब सरकार की तरफ से मंत्री देंगे इसके साथ ही पिश्पर साल 22-23 स्तंबर और श्वीत काल सुची के मताबिक 24 फरवरी को सुभा क्यारा से 12 बचे तक प्रशन काल होगा इसके बाद सरकार की तरफ से 15 अध्या देश भी विधान सबा में पेश के जाएंगे विधायकों द्वारा लगाए ध्यान आकर्शन प्रस्ताफ पर नियम 138 के तहत चर्चा भी की जाएगे चले अब सीधा आपको सुनवाते हैं ग्रह मंतरी नरोतम इश्व्रा क्या कुछ कह रहे हैं सर गुजरात मॉडल फिर से पसंद किया गया है गुजरात निकाय चुनाव के रिजल्ट आएं कॉंग्रेस का सुप्रा साथ कॉंग्रेस की लगबग अब वही इस्तिकी रहने वाली पूरा देश आजपा के विकास के मॉडल को पाकी के सारे लोग बातें तो करते हैं काम नहीं सब्सक्राइब करते हैं कि मास्क नहीं लगा रहे हैं कि मर जाओं मास्क लगा हूँ रमा कामभाई की बेरी कुंकि नेता बेहनी है वड़ता बाते हैं कि आ बाते हैं कि बाते हैं कि बाते हैं कि रुटार्च के पाखिस्टन की बाते हैं गांधी परवार जो है इनका इतिहास बाटने का रहा है तो पहले देश के दो टुपड़े कर आई पर जो देश के भागते कस्मीर जैसे 370 और वो लगा पर उनको परतख रखने की कोशिश अब उत्तरों तक्सक्राद। एक गंगाजी में डूपकी लगा है तर मैं एक अक्सर में उनको बलाई पांड़ चेरी की उनकी आपका सखल रही है यह बिभाजनकारी जो बात है न जो यही सोच है दो पार्टियों का वो टुकुले टुकुले करना चाहते हैं हम अखंड भारत की कलपना करते हैं हमारे प्रदानमंत्री मोदी जी वन नेशन वन एज़ुकेशन वन नेशन वन रासन वन नेशन वन टेक्ट एक देश, एक विदान, एक प्रदान, एक संविदान, ये भारती यंता पालिटी का सोच है, हमारे नेता माद़ी का सोच है, और इनका सोच है उत्तर दक्सिर में और बांड़ दो, मेरे कहां से अच्छा दो, तो लाल किला का जो अरुपी है लखा, वो अमरंदर सिंपी गाउ आप जैसे जैसे इसमें प्याज की पद्रों भालेंगे, ऐसे कई चीजे निकल के आजी होगे, अज़ की आवश्कता थी, ये सिर्थ हुआ है, प्रमाने कुआ है, प्रमाने कुआ है, एक महने के अंदर 24 गटना है आना, मालब मतलब, मैं तो मानता हूँ हमें ही बिलंब हो गया, कितने हमारी बेटियों का जीवन खराब हुआ हो, कितने लोग निकल के नहीं आये होंगे, जो अभी भी मॉन होंगे, ये आवश्कता है, इसको जल्दी करेंगे. कुवित का दो छल्दा है, आपके इसकी मद्वदिस की दिखेंगे, जगातार सकार कजे भी ले रहे हैं, तेंके इस बीच पे साड़े-चार परोंगे सिस्रादा का सबच्चा जोए, मंतियों के पंद्र करेंगे निकले हैं, कुवित, बदानी रखना, अबद, अबद, प्रदेश की पाहराच के लगे है, जबाइ तeluποर्ण आपके गभलेंगे लेकिन टार्ब भी लगा रहे हैं, कही नहीं तो रखना रहर हैं, न तो कही दो रखना, साइट का, पचिछी हम ज दिढ़ने दिप देने का जोग सागवाई ज़ये हैं, तो अबदे दिढ़ने में देखने वाली बात होगी पना पचाव किस तरह से करता है फिलाल वक्त एक छोड़ी से ब्रिक का चलत हाजरूंगे ब्रिक के बाद अब सभी का फिर से स्वागत है और रुक करते हैं अगली खबर का ज्रहा विधान सभा अथिक्ष का चुनाव निर्वरोध होने के बाद कॉंग्रस उपादिक्ष के पद पर अपना दावाद ठोकने चा रही है आलंकि इस बारे में पूर्व मुख्य मंत्री और निताप्रतिपक्ष कमलनाथ पहले ही साफ कर चुके है कि परंपरा के हिसाब से तो उपादिक्ष का पद विपक्ष के लिए मिलना चाही है उपादिक्ष पत के लिए चुनाव के स्थिती बनने पर कॉंग्रस में उमीदवार उतारने की तैयारी भी कर ले है मंगलवार को नात की मौझूदगी में इस मामले को लेकर पार्टी के वरश नेताओं के बैठक बुलाई गई थी इस दौरान ते किया गया है कि उपादिक्ष पत कॉंग्रस को मिलना चाहे है तो हमारे साथ न्यूजरूम से लाइव एसोसियेट एडिटर गीत दिक्ष जी जुड़ गये है अधिक्ष उपादिक्ष के पत को लेकर है आपर कई तरह के अचकले लगाई जा रहे थे अधिक्ष तो चुनली आगा गया ग्रीश गौतम को लेकिन उपादिक्ष पे अभी भी कॉंग्रस की नजर बनी हुई है लेकिन यहाँ पर बीटर पी का कोई रुक ऐसा निकल कर सामने नहीं आ रहा कि उपादिक्ष का पत महां दिया जाए किस तरह से इसको समझा जाए आगी जाकर बादिक्ष का पत महां रपास होगा वहीं कॉंग्रेस ने कहती है कि परंपरा का जो जो हन हुआ या उसको तोड़ा गया है वो भाजपा न तोड़ा लेकिन इन कुतर्कों से सम्मिधान नहीं चलता सम्मिधान के आदर पर अगर वो चाहे कॉंग्रेस की बात करें चाहे भाजपा की बात करें अज्यक्ष सकता पक्ष का होता है उपाजपा बेपक्ष का होता है लेकिन जिस तरह से सबादो साल धाई साल पहले कॉंग्रेस की सरकार का जब गठन हुआ था तब जब अजख्श और उपाद्यक्ष का पद जो है कांग्रेस की काते में चला गया था उसी रणनेते की तैट बाटपा है तरक दे रही है कि जो है उपाद्यक्ष का पद हमारे पास होगा पाध्धिक्ष का पद होता है. और यहां पर BJP की जिस तरह से प्रतिक्रिया निकल कर सामने आरही है. उसे लग तो नहीं रा कि उपाधिक्ष का पद इस बार खाते में उनके जाएगा विपक्ष ग है. परबर फेट तूट्ती होई यहां नजर आएगी? इसमें जो रनिती कल बनाई है बैठक में अपने नेताओं के साथ बैठके वो चुनाओ की और जा रही है मतला अगर चुनाओ की और जाती ही तो संक्याबल की दस्ती से भी अगर देखेंगे तो कहीं न कहीं है पज भाजपा को मिलेगा लेकिन आपर अगर दोनों दलों की प्रतीक्रियाओं की बात करें तो दोनों दल अलग अलग प्रतीक्रिया दे रहे हैं अलग अलग ही रियक्शन निकल कर सामने आ रहे हैं कॉंग्रस का कहना है कि हमने किसी भी तरह से परंपरा को नहीं तोड़ा वो बीजेपी ने तोड़ा बीज़ेबी भी हिस्ट इसको अब साफ कर रही है कि हमने तो किसी कोई परमपरा नहीं तोड़ी जिस तरह से उपाधिक्ष कपद ये सब कॉंग्रिस का किया धरा है अब कैसे समझा जाए कि आगे जाकर स्थिति कैसी होगी अगर बीज़ेबी हाँ उपाधिक्ष कपद नहीं देती है तो उसके बाद कॉंग्रिस को किस तरह से आप देखते हैं? तो फिर एक रस्ता कशी होगी जो पिछले आपने सबा दो साल पहले देखी थी अब लेकिन अगर ऐसे हालाज बनते हैं जो निर्वाचन की प्रक्रिया अगर शुरू होती है तो मुझे लगता है रितू कि उपाध्धिक्ष का पद भाजपा के खाते में ज़्यादा स्था तो सबसे बड़ी बात है कि इस समय पावर की लड़ाई है पावर की लड़ाई को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि भाजपाय दिखाना चाहेगी कि हम सत्ता में मजबूत इस्तितीम है इसलिए उपाध्धिक्ष का पद हमारे पाद रहेगा लेकिन अगर कॉंग अभी उसका की समभावना नहीं दिख रहे हैं एक रेक्शन और चाहेंगे सर आप से जो सरा से यहां पर बीजपी के ने उपाधिक्ष पत के लिए नामों की जो फैरिस्त है वो तो यहां पर है सब को मालूम है लेकिन अगर कॉंग्रेस का किया जाए तो कॉंग्रेस से अभ कर रही है कि वो पहले उपाध्देश के चुनाओ करा पाएगी या नहीं करा पाएगी अभी तो उनक्या ही एक बैठक में तैनियों परा यह जरूर है कि वो मंच्छा आपनी व्यक्त कर चुके हैं कि चुनाओ की प्रक्रिया निर्वाचन में जाना पड़ेगा लेकिन हमारे साथ चुड़े उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया तो विधान सभाधिक्ष का चुनाओ निर्विरोध होने के बाद कॉंग्रोस उपाधिक्ष के पत पर अपना दावा ठोकने ज़ा रही है हालनके इस बारे में पूर्व मुख्य मंत्री और नेता प्रतिपक्ष का मिलना पहले ही साफ कर चुके हैं कि परंपरा के हिसाब से तो विपाधिक्ष का पत विपक्ष के लिए मिलना चाहिए लेकिन कई तरह के हां रियाक्षन निकल कर सामने आ रहे हैं वहीं पांच राज्यों में होने वाले विधान सबा चुनाव का कारेक्रम तरह करने के लिए आज चुनाव आयो की महत्पोंट बाठक होने जा रही है आज पांच राज्यों में चुनाव की तारीकों पर अंतिम मुहर लग सकती है इलेक्षन कमिश्रन की ये एहम बैठक सुभा 11 बचे शुरू हो जाएगी माना ये भी जा रहा है कि बैठक में पश्रिम बंगाल, तमलनाडू, असम, पुडुचेरी और केरल में होने वाले विधान सबा चुनाव की तारीकों पर चर्चा होगे माना ये भी जा रहा है कि विधान सबा चुनाव अप्रेली आफिर मैं तक पूरे कराए जाएंगे चुनाव अयूग ने चार राज्य, पश्रिम बंगाल, तमलनाडू, असम, केरल और एक केंद्र शासत प्रदेश पुडुचेरी में विधान सबा चुनाव की तैयारियों का खाका तैयार कर लिया है चुनाव अयूग के बैठक सुरक्षाबलों के बंदोबस्त पर भी चर्चा होगे चले अब सीधर रुक करते हैं श्रिफपूरी का आज वहाँ श्रिफपूरी से एक बड़ी ख़बर मिल रही है कि ड्यूटी टाइम में डांस करते हुए नजर आये हैं नर्स डॉक्टर अस्पताल में चल रही थी डॉक्टर की डांस की डांस की प्रेक्टिस वीडियो जम कर वाइरल भी हुआ है तो श्रिफपूरी से आपको ख़बर बता रहे हैं जहां आपको बता दे कि ड्यूटी टाइम में डांस करते हुए नर्स और डॉक्टर नजर आये हैं अस्पताल में चल रही थी डॉक्टर नर्स की डांस की प्रेक्टिस खबर ये भी मिल रही है कि डॉक्टर या नर्स में से आज किसी की शादी थी जिसकी ये अस्पताल में डूटी टाइम्स में यानि की टाइम आवर में प्रेक्टिस कर रहे थे जिसका वीडियो वाइरल अब सोशल मीडिया पर हो रहा है तो शिफपुरी से खबर आपको बता रहे हैं डूटी टाइम में डांस करते हुए नजर नर्स डॉक्टर अस्पताल में चल रही थी उनकी डांस की प्रेक्टिस शादी समहारों में भी शिर्कत करनी थी जिसके चलते इस तरह से ये डांस की प्रेक्टिस की जा रहे थी जिसका वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है और ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां तस सामने आ रहे हैं कि नर्स या डॉक्टर में से किसी एक टी शादी हो नहीं है जुसके चलते ये इस तरह से प्रेक्टिस कर रहे थे ऐसे में रोकने धोकने वाला भी इनको कोई नहीं था और ये इतने मगन नजर आ रहे हैं कि और फोन लाइन पर हमारे सार शृफपूरी संबादाता आशीश पांडे जुड़ गये हैं आशीश ड्यूटी टाइम में डांस करते हुए ये वीडियो वारल हुआ जहां नर्स डॉक्टर डांस कर रहे हैं ऐसे में क्या किसी बड़े अधिकारी ने अभी तक किसी भी तरह का कोई एक्शन लिया है जी बिल्कुल मैं आपको बता दो रित्यू जी ये पहला मामला नहीं है स्वास्त रॉख का इससे पहले भी कई मामले साओं ने आ चुकी हैं और है पूरा वीडियो जो बताया जा रहा है वो पिछोर के बदरवास स्वास का बताया जा रहा है जहां ड लेकिन यह से में जो वीडियो वाइरल होना सवाल यानसान स्वास्त रॉख कर खले करता है कि स्वास्त रॉख का रहा है और तैसल इस तरह पर चर्मराती जा रही है लेकिन स्वास्त रॉख कोई भी अभी तक उचित कदम नहीं उठाए हैं और लगातार यह पहले भी दिखा जा सकता है कि वो अपने थोड़ा स्ट्रेस फ्री हुए और डांस कर रहे थे लेकिन अब चूंकि वीडियो वाइरल हुआ है तो इसमें पॉजिटिव कुछ नजर नहीं आता इसा नकरात्मक की दृष्टी से ही देखा जाएगा अभी तक किसी भी तरह की सफाई यह अब इस खबर पर नजर बनाया रखे फिलाल आप हमारे साथ चुड़े उसके लापका बहुत शुक्रिया तो बड़ी खबर आपको श्रिफ पूरी से बतार रहे जोहां ड्यूडी टाइम में डांस करते हुए नजर आये नंकि दॉक्तर अब इस प्रेक्टिस चल रही थी भी कोई सफाई यहां निकल कर सामने नहीं आई है और यह तस्वीरे भी आपको दिखा रहे ते श्रिफ पूरी की जोहां डांस करते हुए नर्स और डॉक्टर नजर आये हैं फिलाल बड़ी खबर हमारी खास पेशकर्श बोलेटिन में इतना ही आप बने रहे जेनेन के आप नमस्का